हेलो एवरीवन, कैसे आप सब? वेलकम है आप सभी का मेरे चैनल पे। तो आज देखिए, मैं आज न्यू रेसिपी लेके आई हूँ आपके सामने Mix sabji, जो सलोनी मसाले से बनाएँगे। वो मसाले का नाम सलोनी है, जो हम घर में बनाएँगे। तो देखिए, मैंने Mix sabji काट ली है, बीन्स है, गाजर है, आलू है, पत्ता गोभी है, वटाने हैं, और भी आपके घर में सब्जी रहेगी वो डाल सकते हैं। तो एक मिक्सर बाउल में हम जीरा डाल देंगे, काली मिर्च डाल देंगे, धनिया, लहसुन, मिर्ची, अदरक, इसी को बोलते हैं सलोनी मसाला। धनिया मतलब हरा धनिया, खड़ा धनिया नहीं डालना है। और ये देखिए, मैंने एक ये पतीला ले लिया है, उसमें सरसों का तेल डाल देंगे। और ये खाने में बहुत tasty लगता है। ये जो मसाला है, हम बाहर से कुछ भी गरम मसाला नहीं डालेंगे जो पिसा हुआ आता है। ये तेल गरम हो गया है, इसमें हम खड़े मसाले डाल देंगे, जैसे तेज़पत्ता, सूखी मिर्ची, जीरा, और इसको हम थोड़ा चटकने देंगे। ये चटक जाए तो इसमें अभी हम जो सब्जियाँ काटी थी धो के वो डाल देंगे। थोड़ा उड़ेगा क्योंकि हमने सब्जियाँ धोई है इसके लिए। और ये पूरा डालने के बाद इसको अच्छे से चला लेना है और इसको ढक के पकाना है, क्योंकि इसमें कोई भी बॉईल किया हुआ चीज़ नहीं है, सब हमने ऐसे ही फ्रेश काटे हुए हैं। तो आप देख सकते हैं मैं ढक ढक के पकाया है और इसको थोड़ी थोड़ी देर में चलाते रहना है। और ये जब थोड़ा पक जाए तो इसमें हम आगे के मसाले डालेंगे, जैसे हल्दी हो गया, नमक हो गया। और ये हल्दी नमक डाल के अच्छे से हमें चला लेना है। जब ये अच्छे से हमने ये पक जाए हल्दी नमक, तो इसमें जो हमने सलोनी मसाला जो घर में तैयार किया है, जैसे हरा धनिया है, जीरा है, अदरक है, लहसुन है और काली मिर्च है, बाकी इसमें और भी कोई मसाला नहीं पीसा जाएगा और इसमें हम पानी नहीं यूज़ करेंगे। इसको ऐसे ही अब स्लो फ्लेम में पकाना है जब तक ये भाजी पूरा पक नहीं जाए। और ये मसाला थोड़ा पक जाए तो इसमें हम टमाटर डाल देंगे। आप बारीक काट के डालो या बड़ा काट के डालो, ये तो बाद में गल ही जाता है। इसको फिर अच्छे से चला लेना है और टमाटर पकने तक इसको हमको भूनना है। और इसको भी देखो ढक ढक के पकाएं। देखो हमने अच्छे से मसाला पका लिया है, तो देखिए एकदम अलग हो गया है। तो हमारा रेडी है सब्जी। तो आपको कैसी लगी मुझे comment करके ज़रूर बताना। और टेक केयर, बाय बाय।